indentation नाम सुना है आपने कभी? नहीं सुना तो आपको दिखाता हूं। indentation हम देखने लगे हैं। आप इसको मैं सेव करता हूं और यहीं पे आके चार के बाद zero five indentation dot py. Okay, indentation क्या होती है? साथ में आपको मैंने कंडीशन भी पढ़ा देनी है यहीं पे, indentation के साथ ही कंडीशन पढ़ाने लगा हूं, ठीक है। मैं यहां पे लिखता हूं इफ, फॉर एग्जांपल यहां पे मैं लिखता हूं ए है हमारे पास पांच, बी है हमारे पास पंद्रह, ठीक है। अब मैं यहां पे लिखता हूं प्रिंट करें A is less than B, condition हमने लगाई जो हमने पहले पढ़ी थी। मैं इसको प्रिंट करता हूं तो इसने कहा बिल्कुल जी ये बात ठीक है, ट्रू है, लेकिन अक्सर औकात ये ट्रू जो है पूरा मीनिंग नहीं आपको बता रहा होता, तो उसके लिए आप इफ कंडीशंस लगाते हैं। इफ कंडीशन मतलब ये आपने लगा के देख लिया कि ए छोटा है बी से, ये समझ आ गई बात को। अब हम ये कहेंगे, indentation भी सीखेंगे, if A is less than B, जो हमारी ये वाली कंडीशन है अगर ये ट्रू है तो हम कहेंगे कॉलन लगा के एंटर मारेंगे। अब ये जो स्पेस बची है ना एंटर के बाद, इसको बोलते हैं indentation, ठीक है। अब यहां पे लिखते हैं प्रिंट कर दो A is less than B। यहां पे मैं इसको कह रहा हूं कि अगर ए जो है बी से छोटा हो तो बकायदा ये प्रिंट करो, मुझे ट्रू ट्रा ना बताओ कि ट्रू है सही है, हमें पूरा कंप्लीट आंसर चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको प्रिंट करके दिखाता हूं। ले जनाब, उसने कह दिया A is less than B। समझ आई बात की। अब मैं आपको एक और कंडीशन बताता हूं यहीं पे, इफ की कंडीशन समझ आ गई कि अगर A is less than B है तो ये प्रिंट कर दो। अब यहां पे मैं C लगाता हूं, C is equal to, यहां पे लिखता हूं 20.5, ठीक है। और यहां पे मैं कंडीशन लगाता हूं इफ, एक और कंडीशन लगा रहा हूं, if C is less than B, print करो C, C B, C जो है वो B से छोटा है, ठीक है। मैं रोमन urdu में लिख रहा हूं। अब आपको पता है कि यहां पे C जो है वो B से छोटा नहीं है, पता है ना आपको।
इस वजह से अक्सर औकात आप इफ कंडीशन के साथ एल्स भी लगाते हैं कि अच्छा अगर सी बी से छोटा ना हुआ तो हम क्या करें भाई। हमने ये तो बता दिया कि अगर सी बी से छोटा है तो ये लिख दो, अगर ना हुआ, अगर ये कंडीशन ट्रू ना हुई तो हम क्या करेंगे। पहले तो हम ये देखते हैं कि क्या ये कंडीशन ट्रू है। मैं यहाँ पे प्रिंट लिखता हूं और मैं लिखता हूं C is less than B, ठीक है। इसको मैं कमेंट आउट करता हूं सिर्फ आपको दिखाने के लिए, और मैं ये कंडीशन यहाँ पे रन करता हूं। ये कहता है फॉल्स है, हमें कंफर्म हो गया फॉल्स है। अब मैं इसको इस तरीके से रन करता हूं, आप चेक करें वो फॉल्स पे आके रुक गया, आगे कुछ नहीं बता रहा, क्योंकि हमने उसको दूसरी साइड तो बताई नहीं है ना। यार एक केस के दो रुख नहीं होते, एक साइड आपने सुन ली है। अक्सर कहा था आपके दो दोस्त लड़ पड़े हैं तो जो पहले बात बताने आता है वो इस वजह से पहले बता रहा होता है कि शायद मैं सच्चा साबित हो जाऊं। तो एक साइड आपने सुन ली, इसकी दूसरी भी सुने कि अगर ऐसा ना हो then what you have to do else. देखिए मैंने एल्स लिखा, वो पीछे चला गया। प्रिंट क्या करो, print b is greater than, uh, no, b is smaller, या हम इसको वैसे लिख देते हैं एल्स सी जो है बी से बड़ा है, ठीक है। लेट्स सी, अब आप देखें ये जो हमने कंडीशन लिखी है ना वो चेक करते हैं। मैं बाकी सारे कमेंट आउट करता हूं ताकि आप परेशान ना हो कि ये क्या क्या लिखा हुआ है। इस वजह से कमेंट इन और कमेंट आउट किया जाता है चीजों को। मैं रन करता हूं, देखें जी सी जो है वो बी से बड़ा है, राइट। इस तरीके से आप if else की कंडीशन बनाते हैं। और जो indentation है इस टॉपिक का मेन मकसद ये था कि आपको कोड की सेंस होनी चाहिए कि जब कोलन है तो उसके बाद क्या लिखना है, एल्स किस जगह पे आएगा, so on and so forth. अगर मैं ये प्रिंट को थोड़ा पीछे ले आऊंगा ना तो चेक करें ये मुझे एरर देगा कि indentation में प्रॉब्लम है। ये चेक करें, expected and intended block after else. तो आपको जो मैंने कल एक्सटेंशंस करवाई थी वो भी आपको खुद ही बताएंगी कि यहां पे मसला है। ये चेक करें, रेड रेड हो गया ना, समझ आई बात की। उसने वहीं पे आपको एरर दे दिया। ये पाइलांस की खूबसूरती है जो कल हमने की थी, इसी वजह से वीएस कोड के अंदर हम काम करते हैं। मैंने इसको टैब लगाई एंड here you go जनाब, आपका indentation का काम हो गया, राइट। समझ आ गई बात की। अब ये जो चीजें हम कर रहे हैं साथ में हैशटैग लगा रहे हैं, ये कमेंट्स होते हैं जो मैंने आपको कल भी बताए थे। तो मैं यहां पे स्टार्ट में भी कमेंट्स लिख सकता हूं, फॉर एग्जांपल हैशटैग लगा के let's learn about indentations and if conditions.
ठीक है, तो ये हमने इस लेक्चर के अंदर दो चीजें देखी हैं, कौन कौन सी, इफ कंडीशन जिसमें एल्स भी देखा, indentation भी देखी, और हमने कंडीशनल ऑपरेटर भी देख लिया और वेरिएबल भी। आप देखें आहिस्ता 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 आप प्रोग्रामर नहीं बनते जा रहे, क्या ख्याल है? अब एक छोटा सा हमने प्रोग्राम बनाना है, यहीं पे, यहीं पे हमने प्रोग्राम बनाना है और उसके अंदर हमने पता लगाना है कौन किससे कितना बड़ा है या कौन किससे बड़ा है, ठीक है, इसी indentation वाली चीज के ऊपर, और उसके लिए हम नेक्स्ट लेक्चर में मूव करते हैं।